इंडियन रेसिपीज को डिलीशिस बनाने में इंडियन मसालों का बहुत बड़ा हाथ है एक सिंपल सी डिश में भी चार चान लग जाते हैं अगर उसमें स्पाइसिस एप्रोप्रियेट कॉंटिटी में हो कुछ फीवर्स जानना चाहते हैं कि अपनी रेसिपी वीडियो या फिर व्लॉग्स में भी जो मसाला मैं यूज करती हूँ उनको बनाती कैसे हूँ कुछ पाउडर मसाला मैं मार्केट से बाई करती हूँ और कुछ को मैं खुद बनाती हूँ आज मैं 5 मसाला रेस्पी आपके साथ इस वीडियो में शेयर कर रही हूँ इनका यूज आपके खाने के स्वात को कई गुना बढ़ा देगा चलिए स्टार्ट करते हैं मेन मसाला यानि की गरम मसाला रेस्पी से सारे मसालों को रोस्ट करते हुए फ्लेम हमेशा हमने लो ही रखना है तो गरम मसाला बनाने के लिए पैन में सबसे पहले मैंने लिया है 1 फोर्थ कप साबू धनिया, 1 फोर्थ कप जीरा, 1 टेबल स्पून सॉफ इन तीनों चीजों को हमने लो फ्लेम पे 1-2 मिनट तक रोस्ट करना है हाइफलेम पे रोस्ट नहीं करना है बहुत जाय देर तक हमसाल क्यों तक खराब हो recognized अ इसी लिए करते हैं तक हिम जीर्ड करने में प्रॉब्लम या या आई लिए हैं दो पीसिज और साथी पान से चे टुकड़े लिए हैं दाल चीनी के एक जैफल, काली मिर्चली है, एक चमच और साथी डाला है तेज पत्ता, इन सब चीजों को भी हम एक से डेर्ड मिनट तक ही रोस्ट करेंगे, कोई भी मसाला बनाने के लिए उसकी कौंटिटी आ और यूज करने से इनका अरोमा धीरे-धीरे खतम होने लगता है, आप चाहें तो इन सबी चीजों को एक साथ भी रोस्ट कर सकते हैं, लेकिन अलग-अलग रोस्ट करने से ये अच्छे से रोस्ट हो जाती है, क्योंकि कोई मसाला ज़ादा टाइम लगता है रोस्ट होने मे तो तयार हो गया है अब इसे किसी dry container में निकालेंगे लेकिन ध्यान रहे ये container आपका airtight container होना चाहिए नहीं तो moisture की वज़ा से आपका masala खराब भी हो सकता है और इसे use करने के लिए हमेशा dry spoon का ही इस्तिमाल करें मैं masala हमेशा थोड़ी quantity में बनाती हूँ और इन्हें store करने के के लिए इसी तरह के छोटे containers का इस्तेमाल करती हूँ कौन से container में कौन सा मसाला है ये जानने के लिए हर container पे एक slip का होना बहुत जरूरी है पेपर पे उसका नाम लिखके टेप के साथ उसको stick कर सकते हैं दाकि आप जान सकें कि कौन सी डिबी में कौन सा मसाला है ऐसा गरने के लिए साथ से आठ स्टिक्स लिए है मैंने दाल चीनी की और साथी तीस से चालीस लिए है मैंने छोटी इलाइची इन दोनों चीजों को में रोस्ट करूंगी वो भी एक से डेड़ मिनट लो फ्लेम पे इन दोनों चीजों को रोस्ट करने के बाद मैंने ग्राइंडर जार में डारेक्ट ही निकाल दिया है अब उसी पैन में एक टेबल स्पून के राउंड मैंने सौंफ डाली है अब इसे भी एक से डेड़ मिनट तक मैं रोस्ट करूंगी कुछ लोग ब्लैक पेपर यानि की क जाल चीनी के साथ ग्राइंडर जार में ही डाल दूंगी और उसके बाद मैं डालती हूं चाय में रोस्ट पेटल्स आप चाहे तो ऐसे भी डाल सकते हैं अगर आप मसाला बना रहे हैं तो बेटर है कि आप इसको रोस्ट करके इसी के साथ ग्राइंड कर लें चाय में रोस् तुलसी का पौदा है तो दो-चार पत्ते तोड के लाएं और वो भी चाई में डाल दें आप चाहे तो उनको सुखा कर इसका पाउडर बनाके इस मसाला में भी एड़ कर सकते हैं कोई जानता है कि तुलसी भी एक मेडिसन की तरह ही काम करती है वाइरल फीवर हो या फिर आपको खांसी हो जुकाम हो तो बेस्ट होता है कि जब आप चाई पीते हैं तो तुलसी के दो-चार पत्ते उसमें आड़ कर लें और एक छोटा चमज डाल रही हूँ मैं अदरक का पाउडर यानि की सौंट का पाउडर आप चाहें तो इस पार्ट को स्किप कर सकते हैं क्योंकि आज कल विंटर में हम अदरक वैसे भी चाय में कूट कर डालते हैं उसका भी टेस्ट काफी अच्छा आता है लीजे चाय मसा मसाला की स्लिप एक बार ये मसाला ट्राइज रूर कीजेगा आई होप आप डिसपॉइंट नहीं होंगे नेक्स्ट रेसिपी है चना मसाला जिसे हम पंजाबी में छोले मसाला भी कहते हैं इसे बनाने के लिए पैन में सबसे पहले वान फोर्ट कप साबुद्धनिया वान फोर्ट कप जीरा दस से पंदरा लॉंग लिए हैं दस से बारा बड़े इलाइची कुछ दाने लिए हैं ब्लैक परिया निकाली मिनच के दो लिए हैं जावित्री के पीजिस एक जैफल लिया है और साथी चार से पांच लिए हैं सेने मनस्टिक यानि की दाल जीनी अब इन सब चीजों को वही हम एक से डेर्ड मिनट तक लो फ्लेम पे रोस्ट करेंगे इंग्रीडियंट्स वही ह होते हैं लेकिन हर मसाले में थोड़ा बहुत फेर बदल होता है धनिया और जीरा हर मसाले की शान है आगे की चीजों को रोस्ट करने से पहले इन सभी को हम पहले एक बौल में निकाल देंगे अब उसी पैन में कुछ तेज पता लिए हैं और साथी लिए है सूखी साबुत इनको भी हम एक मिनट के लिए रोस्ट करेंगे चैना मसाला पाउडर की जो में रेस्पी आपके साथ अभी शेयर कर रहे हूं वह बहुत ही बेस्ट रेसिपी है आप इसे स्पाइसी पनाना चाहें तो आप इसमें सूखी हुई लाल मिर्च और एड कर सकते हैं इस मसाला को बना के एक बार यूज करने के बाद आप मार्केट से चैना मसाला कभी बाई नहीं करेंगे उसके बाद 1 फोर्थ कप के करीब मैंने लिए है कसूरी मेथी इसे भी हम थोड़ा सा रोस्ट करेंगे और उनी सब चीजों के साथ हम मिक्स कर देंगे उसी पैन में फिर मैंने लि इसमें जिंजर यानि की सौंट का पाउडर आमचुर पाउडर डाला है एक चोटा चमच डाला है मैंने हींका और साथी डाला है इसमें ब्लैक सॉल्ट अब इन सब चीजों को एक साथ हम डालेंगे ग्राइंडर जार में और ग्राइंड करके इसका पाउडर बना लेंगे इसके लिए पैन में सबसे पहले लिया है 1 3rd cup के अराउंड खस-खस, खस-खस को हम बिल्कुल light brown हुने तक roast करेंगे, और इसी एक bowl में निकाल के side कर देंगे, और एक पैन में डालेंगे 1 4th cup के अराउंड साबुत धनिया, साबुत जीरा, थोड़े से long डाले हैं, थोड़े सी काली मिर्च के दाने, बड़ी इलाइची ली है, कुछ दालचीनी के pieces, कुछ छोटी इलाइची ली है, साथी ली है, दो pieces जावित्री के, वही 1-1.5 मिनट तक हम low to medium flame पे इसको roast करेंगे, और खस-खस के साथ उसी bowl में इन सब चीज़ों को भी डाल देंगे, और उसके बाद चलेंगे अपने next step पे, और हमारा next step है, सूखी साबुत, लाल मिर्च और कसूरी मेथी को roast करना, इन दोनों चीज़ों को हम 1-1.5 मिनट तक low to medium flame पे roast करेंगे, मसाला थोड़ा spicy होता है, इसलिए हमने लाल मिर्च का इस्तिमाल इसमें जादा किया है, उसके बाद मैंने एक चमच डाला है, इसमें ginger powder, और इसके बाद बारी आती है, इसे grind करके powder बनाने की, क्योंकि मुझे वीडियो बनानी थी, तो सारे मसाले मैंने आज एक साथ बनाए है, तो मेरा kitchen तो क्या, आज मेरा पूरा घर खुश्बू के साथ महक रहा है, तकरीबन तकरीबन हर तरह के मसा दाले कि खुश्बू मेरे पूरे घर में इस वक्त फैल चुकी है, और यही reason है कि खाने में इंका इस्तेमाल हमारी भूक और बढ़ा देता है, फिफ्ट एंड लास्ट रेसिपी है सांबर मसाला, इसके लिए पैन में डाले हैं दो टेबल स्पून चना दाल, दो टेबल तूर यानि की अरहर की दाल, तीनों दालों को लो से मीडियम फ्लेम तक हम दो मिनट के लिए रोस्ट करेंगे, दालें रोस्ट हो जाएं तो उसके बाद इने निकाल देंगे एक बोल में, उसके बाद उसी पैन में वन टेबल स्पून मेथि सीड्स लेंगे, उसे भी एक से देड मिनट तक रोस्ट करेंगे और उसी बोल में डाल देंगे, फिर से उसी पैन में हम डालेंगे वन फोर्थ कप साबुद धन्या और वन फोर्थ कप जीरा, दोनों चीजों को अच्छे से रोस्ट करेंगे, हर मसाले को हमने बहुत ही कम टाइम के लिए और लो टू मीडि इस अपके पास बाइगे लग तो पूद फ्रिश पड़े हैं करी मसाला रडी और सामर मसाला jużए बीडियो अच्छी लगई हो तो लाइक kीज़ेगा, मिलती हूं आपस नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ till then bye take care and stay healthy